आगरा के कहरेई का है जहां एक परबार दो से धाई साल होने को आया उनको ना कोई आर्थिक धर्रासी मिली ना उनको कोई भी ठीक से सांतोना दी गई प्राइम टीवी ने जिसने एक शहीद के पीडित परिवार को न्याय दिलाया है दरसल 14 फरवरी 2019 को पुलवामा हमले में शहीद हुए कोशल रावत की शहादत पर सरकारी मशीनरी के द्वारा कई घोशनाई की गई थी लेकिन करीब धाई साल भी जाने के बाद भी शहीद के परिवार को इनकी कई घोशनाओ का कोई लाब तक नहीं मिला जिसके बाद शहीद की पत्नी परिवार के साथ सरकारी मशीनरी के से ठाखार कर शहीद की प्रतिमा पर धरने पर बैट गई और फिर शुरुआ सरकारी तंत्र के खिलाफ यलगार जिसमें पीडित परिवार का साथ दिया प्राइम टीवी ने हमारे आगरा की समवादाता ममता और आमित ने इस पूरे मामले को प्रात्मिक्ता से दिखाते हुए कवरेज भी की और खबर से जुड़ी हर अपडेट को लोगों तक पहुचाया प्रशासन के दवाव के बावजूद प्राइम टीवी की टीम ना तो रुकी ना ही थमी डियम से लेकर डेप्यूटी सीम तक मामले को अफगत कराया गया और आखिरकार आज वो दिन आ गया जब इस मामले पर परिवार की मांगे मानी गई अपर जिलादिकारी नगर खुद शहीद के परिवार से मिलने पहुचे और परिवार को 65,57,000 का चेक स्वाप आ गया है मही पूर्व मे की गई सभी गोष्णाओं को पूरा करने का वादा भी किया गया है जिसके बाद अब शहीद की विरांगना मंतार रावत ने धर्णा समाप्त कर दिया तो प्राइम टीवी की खबर का बड़ा असर और हमें भी खुशी हो रही है ये खबर बताते हुए क्योंकि कहीं न कहीं हमने एक विरांगना की मदद की है और मदद की है उन्हें वो तमाम उनका जिस पे हग बनता है वो तमाम योजनाव से उन्हें अवगत कराने का और ला अनगहना का धरना अपनी माग उपड़कार आज वरावा था समया वुषे में हरा आज आशन हमाने सात पने हैं को सब्सक्राइब zincuma करsz में कि आद भakenे विए कि अब आपकोर फेर्काम में के लिए सजीव wertा sedja create के एक हुआ क्रणुन मुझे मैं बीजिए इस्ट रस सुप्षाइब हाद दो साल थे वह वह आज मुझे मिल कोश्ण तैनक है मेरा कुछ और तरफ का विरवागना की तो है कि क्या वारता होई है और क्या प्रयास निगित ते तिन धरने पर रहें और परेशानिया उस समय पर दोर में परेशानी तो थी मम्मी की तवियत भी थोड़ी बहुत खराब रही प्रॉब्लम है उनको थोड़ा से शुगर का भी था पर हम खुश है कि धरना हम समाप्त करें और हम बहुत खुश है कि डीम साहब मतलब प्रभू सर ने जो काम किया है वो बहुत कम लोग कर पाद है कि 24 गं साल से भाग रहे थे जिसके लिए उन्होंने 24 गंटे के अंदर करवा दिये यह दिखाता है कि एक एक एड्मिस्ट्रेशन पर्सनल की और ऑफिसर की पावर क्या होती हो क्या से क्या कर सकते हैं यह बहुत बड़ी चीज है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया इसलिए उनके अधाई साल से हम लगातर चक्कर काट रहे थे लेकिन फिर हमने एक अंत सोचा कि हम धरने में बैठते हैं जो पिछले तीन दिन से हम धरना कर रहे थे अपना दरना प्रदेशन चल रहा था तो सरकारी की इतनी भी गोश्णा है थी पिछले ढाई साल से एक पूरी नहीं जो इतनी भी जितनी भी गोश्णा ही थी सरकार की उनको 24 आउस के अंदर कंप्रीट कर दिया जितनी भी थी हमारा पैसा था और हमारे शहीद दौआर था आज से ही काम चालू उन्होंनों बढ़ा और तरीश घंटे के अंदर आपको रजल्ट मिलेगा वह सर एफेक्ट तो लगातार हम आवाज बुलंद कर रहे थे विदांगिना मंतार रावत की तरफ से और हमने कोशिश पुरजोर की थी और उस कोशिश की जब सफलता प्राप्त होती है तो खुशी कुछ औरी होती है तो आपने भी देखा कि मंतार रावत के को हर वो चीजे मोहिया कराई जा चुकी है लगातार हमारे समवादाता मंता बार्दवाज और साथी साथ अमित जो है वो लगातार कोशिश कर रहे थे कि इस खबर को प्रमुकता से दिखाया जा तो हमाई साथ दोनों जुड़ चु पहले अमित मैं आप से पूछना चाहूंगे इस वक्त आप समारक पे है क्या खुशी महसूस हो रही को कि लगातार प्राइम टीवी इसको लेकर प्रात्मिक्ता से इस खबर को चला रहा था और लगातार हमाई तरफ से कोशिश थी कि हर वो कोशिश थी कि हमारी कि हम हर की ज़िए वीरंगना है मंतार आवयr यहाँ अपने सरवास के साथ धाथने पर भैड़ी की तो लगातार जिसंद से ंती सहीति विरंगना ने अपना जो भीक्त निया शेकर्णा को निया जिलाने का फॉम्याइम टी the future कि अपती है ज tooling ne पूरा प्रवर्ज लगाता है और अच्कारियों से यहां तक हमने पूरा पूलाओ भी लिया और सब्सें बड़ी बाद में आप तो यह पता दू जिस तरीके से जिस जिन्ग यहां पर जो यहां की विदायक हैं अनुटा दिवाकर वो यहां आई थी और जब इनुटे पीप् लेकि प्राइम टेजी की और से उस अवास फिरू उठाया गया था और आज उसका नतिज़ा यह है कि उस परवार को मियाय मिला उसकी जो पूर्ब में जो गोशना जिसकी गई थी ती जो पूरा किया गया और जो सेट्टी विवाक का पैसा था जिसको प्रिसासम मानने को प कोशिच करिए कि ममता जी को कैसा लग रहा है उनके मन में इस वक्त कितनी खुशी है क्योंकि लगातार प्राइम टीवी उनके साथ बना हुआ था इस खबर को लेकर और ममता रावत को नयाय दिलाने के लिए उनको रहत कोश्च दिलाने के लिए जो राशी उनके खाते में चाहिए उसको दिलाने के लिए लगातार हम तत्वत करीके से इस पर आवाज बुलंद कर रहे थे कि जिस तरह पुलबामा हमले में जो सहीद हुए थे उनकी सहाधत को इस सरकार ने पूरी तरह से बुला दिया था उसी का यहीं कारण रहा कि पुलबामा हमले को आज तक धाई साल बीच चुके और जो उनकी बिरांगना थी उनको अब तक नयायन नहीं मिल पाया था उसके बाद में बीरांगना के दौरा सक अर के एक वीडियो वाइरल के चियěता है, और उसके बाद में जब लगताइबा उनको धर ने को मज़़ूर होना पड़ता है, ताथ दिन पर बेड़ी तब तक लगातार उनकी आवाज को उठाया दर्श्मों तक दिखाया और लोगों को यह बताया कि किस तरह आज देश के अंदर एक सहीद की विरांगना इस तरह इस मुहिंद के लिए और इस नौबत तक यह नौबत आ जाती है कि उसको धरने के लिए मजबूर ह तो इस तरह से प्राम टीवी की टीम लगातार उसी को मुहिंद केला एक और आज यह मुहिंद की चुमांगे दी आकिस तरह को को जुबना पड़ा और एक और कि अधरना समाफ हो गया और यह बहुत खुश। और आये हम इंसे बात करते हो और इनी से जानते हैं जिसतरह तरह क्या लग रहा है इनको क्या कुछ यह कहने चाहेंगी प्राइम टीवी के लिए जिसतरह वह अपकी को सिस्ट आ रहे वह अपको दिखाया दर्सकों तक मौचा आया उसके लिए इप क्या कहना चाहएं सबसे पहले ते मैं इस चैनल को धन्नेवाद केना चाहती हूं मीडिया के माध्यम से मेरी आवाज योगी जी तक और सरकार तक पहुंचाई गई क्योंकि मैं डाई साल ते बहुत परिस्थान थी गूम गूम के नहीं जल्दी से मेरी कोई सुनवाई नहीं हुई इसलिए मैं अ मेरे दौट सबस्थान आपके नाम बदनना था थी दूर नमर मेरे पती का दोर बनना था जो एक एक दिन का सिचाविवाग का पैसा कटा ता दुछ थी मैं बहुत परेसां थी मेरे और साथ वालियों को जो कटा था उनको मिल चुका था मुझे नहीं मिला था तो मुझे चिच्चा विवागों द्वारा एक लेटर और ड्राप किया गया था जब मेरे पास सबूत आ गया था तो मुझे वड़ा सा मजूत हो गई जब मैंने जी आवाज उटाए कि यह आक्त या तो मुझे मेरत दिया जाए नहीं नहीं भी बुलाता कि अगर मुझे नही गया है तो मेरे पती का कहीं ना कहीं शाहिद की विरांगना से मैंने भी जुड़ने का जुड़े थे हम भी और उनसे जानने की भी कोशिश की थी कि किस तरह की तकलीफों से वो जूज रही थी और हमने इस आवाज को बुलंदी के साथ उठाया था कि नहीं उन्हें साफ मिलन और उनकी पीडा को मैंने सुना था मैंने समझा था कि वो किस दर्श से धाई साल से वो इस पीडा से गुजर रही थी कि उनको वो राहत कोश की राशी नहीं मिल पा रही है इस मारक तक नहीं बनवा के दिया जा रहा है जिस पर आज तक भी चब्दर शड़ी हुई थी तो क क्या अब वो वो समारक को एक बार फिर से खोल देंगी इसको लेकर क्या वो चाहती है कि कोई बड़े नेता भाज़पा की वहां पहुचे समारक पर शहीद की क्या मांगे है उनकी अभी जी बिल्कुल करती मैं आपको बता दू कि इसमारक की जो अनावर्ण की जो बात है उसको लेकर के वो किसी बीजेपी की जो लीडर है उनको नहीं चाहती है कि वो उनके किसी बीजेपी की लीडर से उसका अनावर्ण कराया जाए जिस तरह कि मेरी उनसे बात ली और वो चाह जी बिल्कुल आमित आप भी लगातार जुड़े हुए हैं और जिस तरह से नाराज़गी देखने को मिली और मम्ता ने जिस तरह से बताया कि कहीं ना कहीं वो शहीत का स्मारक का जो अनावरन है वो तक नहीं कराना जाती किसी नेता से क्यूंकि धाई साल जो विरांगना इस ह हद तक परशान हो गई कि उन्हें मदब तक नहीं दी गए जो उनके हक के पैसे थे जो उनके हक की चीज़े थी वो उन तक मौहिया नहीं हो पाई करेंगोजर ने उसका नावर नहीं करेंगी उसका एक सीज़ीज़ा उन पर वासे होटा नाया थौ थे मो हम सुई आपेर शाज़ें चीज़ें सानी मध्योक्त बहुत जादा है सृतकियोणद की वाुणार जो एक तरीप अगर वहां से भागेदारी निभाई है और बहुत बड़ी भागेदारी निभाई है और उनको कही ना कहीं उनकी रातकोष राशी साथ-स्मारक का नावरन जल्द होगा और उनका जो धरना था वो भी समापत हो गया इससे बड़ी खुशी के बाद हमारे लिए कोई होई नी सकती ममता क्या कहना चाहेंगी आप क्योंकि लगातार आप बनी हुई थी उनके परिवारों का हाल चाल जानी थी जब आगरा दौरे पर थे तब आपने उनसे भी बात करने कोशिश की आपने सुभे शाम दिन रात नहीं देखा और आपने एक कर दिया कि कहीं न कहीं विरांगना मंतार रावत को प्राइम टीवी को और आपको इंसाफ दिलाना है और हमारी हमेशा कोशिश भी रही है कि हम एक परिवार से जुड़े हूं और यह जनता हमारी परिवार है और अगर उनको तकलीफ होती है तो बेशक हमें भी क्लीफ होती है जी बिल्कुर जिस तरह कि प्राइम टीवी ने ये मुहम चलाई कि यह जब इन तब वीडियो वायरल हुआ अब तक काफी प्रशासन काफी हम लोग के उपर दबाब रहा लेकिन हम लोगों ने कोई प्रशासन के दबाब को यह राजनेतिक दबाब को ना मानते ञा OF की बिल्कुल ममता और अमेद आप दोनों का भी बहुत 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 शुक्रिया कि आप लगातार ऐसे चीज़ों को लेकर आवास बुलंद करते रहे हैं और लगातार आपने ये मुहीम जारी रखकी है उसके लिए आप दोनों का भी बहुत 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 हज कि सरकार को ये पता चले कि जो लोग आपको वोट देते हैं जो लोग ताकत रखते हैं आपको सत्ता में बैठाने की उनकी आवाज आपको सुनने की जरुआ था और इसी तरह से हमने अब शहीत की पत्नी यानि की विरांगना ममता रावत को भी उनका धर्णा समाप्त कराते और लगातार हम ये कोशिश करते रहेंगे कि इसी तरह से हम आवाज बुलंद करते रहें और इसी तरह से हम ये कोशिश करेंगे कि आपकी जो भी परिशानी होगे उसको प्राइम टीवी प्रमुकता के साथ सामने रखेगा सरकार के सामने रखेगा अधिकारियों के सामने ताकि वो मजबूर हो जाए आपकी उस हर परशानी को दूर करने के लिए हमारी पहली प्रात्मिकता है आपकी खुशी और आपकी जरुवत की चीजे सरकार के तरफ से जो भी आपको अगर कोई परशानी है यो कोई तो आप प्राइम टीवी प्रमुकता से रख सकते हैं फिला परतिक दर्रासी मिली ना उनको कोई भी ठीक से सांतों ना दी गई कि इन दिन से सहित की वीरांगना का धर्ना अपनी मांगों को लेकर जो चल लगाता चल रहागा और समाप कोज रहा है अम मांगों कोज रहा है